Hello everyone, welcome to your channel Shiva learning. दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे Lord Mahavira homeopathic medical college जो लुधियाना में स्थित है। पंजाब में आई हुई काफ़ी अच्छी होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज में से एक माना जाता है इसको। इस कॉलेज में बीएमएस और बीएचएमएस में क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगा और इस कॉलेज में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो क्या एक्सेप्टेंस कट ऑफ रहेगा, उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नीट से जुड़ी जानकारी और मेडिकल क्षेत्र से जुड़ी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, अगर सबसे पहले बीएमएस के फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, यानी कि बीएमएस में क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगा, तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। गवर्नमेंट कोटा में रहेगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, मैनेजमेंट कोटा में रहेगा वन लाख एटीन थाउजेंड का, एनआरआई कोटा में रहेगा थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। यानी कि जो गवर्नमेंट कोटा से बिलोंग करते हैं उनके लिए जो फीस स्ट्रक्चर रहेगा वो एक लाख बीस हज़ार का है, मैनेजमेंट कोटा में एक लाख अस्सी हज़ार का है और एनआरआई कोटा में जो फीस स्ट्रक्चर है वो है तीन लाख साठ हज़ार का है। आगे अगर बीएचएमएस की फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो गवर्नमेंट कोटा है, उनमें जो पर एनम की फीस रहेगी वो है वन लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास की रहेगी। मैनेजमेंट कोटा में भी सेम रहेगा और एनआरआई कोटा में भी सेम रहेगा, यानी कि वन लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास जो है वो फीस रहेगी बीएचएमएस में, गवर्नमेंट कोटा, मैनेजमेंट कोटा और एनआरआई कोटा में। आगे अगर हॉस्टल फीस की बात करें तो बीएमएस की में जो हॉस्टल फीस रहेगा वो चौबीस हज़ार का रहेगा और बीएचएमएस में भी सेम रहेगा, यानी कि चौबीस हज़ार पर एनएम की हॉस्टल फीस रहेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी थी Lord Mahavira homeopathic medical college में फीस स्ट्रक्चर की। अब बात करते हैं अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो क्या एक्सेप्टेंस कट ऑफ रहेगा कैटेगरी वाइज। तो सबसे पहले अगर अदर कैटेगरी की बात करें तो अदर कैटेगरी में जो एक्सेप्टेंस कट ऑफ है वो है seven hundred twenty five to two hundred ten है। ओबीसी कैटेगरी में जो एक्सेप्टेंस कट ऑफ है one hundred sixty five to one hundred twenty five है। एससी कैटेगरी की बात करें तो उनमें जो एक्सेप्टेंस कट ऑफ है वो है one hundred fifty seven to one hundred twenty है और एसटी कैटेगरी की बात करें तो one hundred fifteen to one hundred fifteen जो है वो एक्सेप्टेंस कट ऑफ रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी थी एक्सेप्टेंस कट ऑफ की। हमने कैटेगरी वाइज बताया कि अदर कैटेगरी, ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी में क्या एक्सेप्टेंस कट ऑफ रहेगा उसके बारे में बताया। हमारी सहायता काउंसलिंग रिलेटेड चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट में जाकर कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।